गाइस कैसे आप सभी? आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे। फाइनली यामाहा कंपनी भी बहुत जल्दी ईवी इंडस्ट्री में छलांग लगाने के लिए तैयार हो चुकी है। रिसेंटली ताइवान में इन्होंने एक और electric scooter को लॉन्च किया है। एक और का मतलब ये है कि कंपनी ने ऑलरेडी एक electric scooter launch की है जिसका नाम है यामाहा ec-05, जो कि पार्टनरशिप हुई है गोगोरो के साथ एंड उन्होंने उस गाड़ी को लॉन्च किया है। सेम पार्टनरशिप पे यामाहा ने इसी व्हीकल को लॉन्च किया है जिसका नाम है यामाहा EMF। ये बेसिकली एक मैक्सी स्पोर्टी स्कूटर है, देखने में बहुत अच्छी लग रही है। फ्रंट एंड का भी स्टाइलिश बहुत अच्छा है, इवन रियर एंड भी उतना ही धांसू बनाया है इस व्हीकल का। आप लोग सोच रहे होंगे कि गाड़ी के बारे में बता तो रहा हूँ, इसकी लॉन्चिंग इंडिया में कब होगी, बता रहा हूँ, don't worry, आखिरी तक देखो, बीच में कहीं ना कहीं मैं बता जरूर दूंगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देख लेना। अब बात आती है गोगोरो से क्यों टाई अप किया है यामाहा ने इन ताइवान, और यही सेम चीज इंडिया में भी होने वाली है। एंड गोगोरो के साथ अकेली ये एक कंपनी नहीं है जिसका नाम है यामाहा, ये कंपनी नहीं, इसके अलावा भी हीरो भी टाई अप करने वाला है इंडिया में। और ये क्यों हो रहा है मैं आपको बताता हूँ। यामाहा ने जो गाड़ी डेवलप की है उसमें यूज किया है डुअल बैटरी स्वैपिंग सिस्टम, जो कि ec-05 में भी देखने को मिलता है, और जो ये व्हीकल अभी लॉन्च हुई है जिसका नाम है यामाहा EMF, इसमें भी स्वाइपेबल सिस्टम देखने को मिलता है। तो कंपनी ने जो हाथ मिलाया है गोगोरो के साथ, उनका जो बैटरी सिस्टम है वो एक्चुअल में यूनिवर्सल है। तो गाड़ी को ऐसा डेवलप किया गया है कि सेम बैटरी सेटअप इस व्हीकल में यूज किया जाए, हालांकि मॉडल पूरा चेंज रहेगा बट बैटरी वही यूज होने वाली है जो गोगोरो डेवलप करती है और स्वैपिंग स्टेशन में प्रोवाइड करती है। तो वही चीज आपको इस व्हीकल में भी देखने को मिलती है इन ताइवान। अगर ये इंडिया में आती है तो गोगोरो भी इंडिया में आएगी, अपना पूरा सेटअप जमाएगी and same vehicle Yamaha launch करने वाला है इंडिया में। अब बात करते हैं इस व्हीकल में ऐसी क्या चीज है जिस कारण से लोग इस गाड़ी को ज्यादा रिजेंबल कर पा रहे हैं, ज्यादा प्रोत्साहन दे पा रहे हैं। इसमें कुछ चीजें हैं जो कि हमने आज तक सुनी नहीं है इन इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री, जैसे कि आपको मिलता है लिक्विड कूल्ड का permanent magnet motor, yes mid set motor है एंड लिक्विड कूल्ड के साथ आता है। अभी के सिनेरियो में आप लोगों को पता है ओला या सिंपल वन या एथर जैसी गाड़ियां ले लो, ज्यादातर हाई स्पीडिंग करते हैं तो पावर लॉस होता है और जो गाड़ी का जो सिस्टम है, जो उसके सेंसर्स है, वो ये इंफॉर्मेशन देते हैं कि जो मोटर है वो ओवर हीट हो रहा है, गाड़ी का जो स्पीड है वो सडनली ड्रॉप कर देता है जिससे वो मोटर ठंडा हो पाए। जब इस लिक्विड कूलिंग सिस्टम रहता है तो ये पावर ड्रॉप नहीं होता because जो मोटर है वो मोटर कंटिन्यूअस पावर में चलता है एंड जो मोटर जो हीट होता है वो लिक्विड कूल्ड की तरह वो ठंडा कर दिया जाता है। तो ऐसे में क्या होता है, जो मोटर है वो ज्यादा लंबा चलता है, ज्यादा लंबे टाइम तक मैक्सिमम पावर में रहता है। तो ये चीज मेरे को काफी अच्छी टेक्नोलॉजी लगी यामाहा की तरफ से, यामाहा की इस स्कूटर EMF में। यहाँ पे जो मोटर है वो है 6 किलोवाट पीक पावर की बात कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे जो टॉर्क निकल के आता है दैट इज 26 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि अगेन बहुत अच्छा है। बैटरी के साथ 114 केजी का ये व्हीकल है, लेकिन अगर बैटरी हटा दिया जाए तो लिटरली ये बहुत लाइट व्हीकल है as compare to ola, Ather और सिंपल वन के कंपेयर में। मतलब लाइट वेट तो काफी ज्यादा होने वाली है। ये इसलिए बनाई जाती है जिससे कि जो गृहिणियां होती है, घर के लोग होते हैं, एजेड लोग होते हैं, उनको चलाने में इस गाड़ी को ईजी हो इन सिटी ट्रैफिक। तो यामाहा फ्यूचरिस्टिक सोच के गाड़ी को डेवलप करता है, बट कंपनी ने अभी तक इसका चार्जिंग टाइम और Range क्या होगा रिवील नहीं किए। अगर मैं EC-05 से कंपेयर करूं, क्योंकि उसमें भी दो बैटरी सेटअप है, इसमें भी दो बैटरी सेटअप है, गोगोरो का बैटरी यूज हो रहा है, तो लगभग समझ के चाहिए 110 टू 120 किलोमीटर का Range मिलेगा। और कंपनी यामाहा है तो झूठ नहीं बोलेगी, तो 120 तक इजीली मिल जाएगा, मतलब मिल जाएगा, मतलब मिल जाएगा। रीजन ब्रेक्स के थ्रू अगर यूज करेंगे तो ज्यादा Batter होगा। अगर बात करें लुक वाइज तो यस, ये स्पोर्टी लुकिंग आती है। Twin vertical stacked projector LED headlight देखने को मिलता है इस व्हीकल में, जो कि इस व्हीकल को फ्रंट एंड से काफी डिफर बनाता है। मैक्सी स्टाइल का स्प्लिट फ्लोर बोर्ड देखने को मिलता है, जैसे कि आपने अभी रिसेंटली ola के व्हीकल्स में देखा। हालांकि उसमें हम्प छोटा है, इसमें थोड़ा सा बड़ा है, क्योंकि पूरा सेटअप वैसे डिजाइन किया है। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है, स्मार्टफोन कंपैटिबिलिटी है, एनएफसी एनेबल स्मार्ट की दी गई है, सीबीएस फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोर्क, रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन, यहाँ पे चेन ड्राइव है। आप लोग सोचते हो चेन ड्राइव क्यों दिया जाता है? चेन ड्राइव इसलिए दिया जाता है जिससे इसकी लाइफ बड़ी रहे और गाड़ी का जो इनिशियल टॉर्क है वो चेन झेल पाए। बेल्ट भी झेल लेता है, लेकिन बेल्ट की लाइफ जितना ज्यादा स्ट्रेस स्टार्टिंग में देते हैं, लाइक इसमें जो टॉर्क होता है वो जीरो आरपीएम में मिलता है, ऐसे में बेल्ट ड्राइव खराब होने का चांसेस ज्यादा हो जाता है। यहाँ पे जो व्हील्स है वो 10 इंच के है, फ्रंट का 100 सेक्शन का है, रियर का है 130 सेक्शन का रियर टायर है, तो भी अच्छी क्वालिटी का है। सीट हाइट की बात करें तो 785 mm का आपको देखने को मिलता है। एंड Price की बात करें तो ताइवान के अगर Price की बात करूँ इस व्हीकल की, दैट इज 99,800। अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करेंगे तो ज्यादा हो जाता है, बट अगर ये इंडिया में ही डेवलप्ड होती है तो इसका Price अट्रैक्टिव होने वाला है। अब देखते हैं किस Price में आएगी। अब आएगी लॉन्च की बात की अब ये लॉन्च कब होगी। इंडिया अब एक बहुत बड़ा मार्केट बन चुका है, मार्केट हब बन चुका है इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में। एंड पेट्रोल के Price जहां से बढ़े हुए हैं, जब से ये कम नहीं हुए, उस हिसाब से देखा जाए तो यस, मार्केट अब बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है ईवी इंडस्ट्री का। बहुत सारी कंपनी इन्वेस्ट कर रही है, चाहे वो महिंद्रा हो, चाहे वो टीवीएस हो, चाहे वो दूसरी दूसरी कंपनियां हो। तो यामाहा के पास तो खुद की स्कूटर है, तो ये लोग लेट नहीं करेंगे। मोस्ट प्रॉब्ली सुनने में ये आया है कि दिवाली तक कुछ ना कुछ अपडेट आने वाला है यामाहा की तरफ से। कैसा लगा ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो? अगर ये न्यूज अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, अच्छा तो प्लीज शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।